अमारिका का जंगी जहाज तैनाते हैं जर्मनी फ्रांस की वार्शिप का तैनाते हैं या तकी भारत की भी जहाज जो हैं वहाँ पर तैनाते हैं जिसके बाद अब सवाला का अदलगातार इस बात का उठाए कि सिर्फ वहाँ पर जो है अमारिका और ब्रिटेन मौजूद नही कि उनके ठिकानों को राख में मिला देंगे इरान ने भी अमारिका को धमकी दे दी है कि यमन में किये गए हमलों का तो वो जबाब देगा तो यहाँ पर जिस तरीके से US-UK के जॉइंच आपर चला है लेकिन अब यहाँ पर जबाब भी दिया गया है देंके अमारिका और बिटेंग के हमलों ने यमन में हूती विद्रोयों की कमर तोड़नी शुरू कर दी है कहां कहां हमला हुआ सबसे पहले आप तो यह बताते हैं यमन के बानी में अटाक हुआ है जहाँ पर हूती का ड्रोन ठिकाना यहीं से वो निगरानी और अटैक ड्रोन लॉंच करता है देगे यमन के एक और इलागे की बात करे एपस में हमला हुआ जहां से हूती विद्रोही क्रूज मिसाइले दागते हैं यमन की राज़दानी सना में चार जगाव पर हमले हुए है ये हूती के सैन ठिकानी है और वही उत्री यमन के साड़ह में हमला किया गया दावा ये किया जरहे कि उती का ट्रेनिंग कैम्प याँ पर मौझूद है और हत्यारों का गोदाम भी यहीं पर मौझूद है यमन के बाजिल में भी हमला हुआ है जहां हूती का अड़ा है तो यह आपको वो वो जगाई दिखा रहे हैं जो आपर हमले कोई हैं तो देखें यहाँ पर हूती विद्रोयों के ठिकानों को तबाह कर दिया गया है लेकिन इराक में भी अमेरिकी दूतावास पर हमला हुआ है अमेरिकी सूत्रों ने दावा किया है कि हमले के पीछे इरान समर्थे तातंकी संगर्थन हो सकते हैं जो इस इलाके में अमेरिकी ठिकानों पर हमला कर रहे हैं आला कि देखें तस्वीर अब तक साफ नहीं हो पाई है लेकिन यहाँ पर हमला करने के लिए ब्रिटेन और अमारिका ने अपनी नौसेना और वायू सेना का इस्तमाल किया है देखें ब्रिटेन के टाइफून लड़ाको विमानों ने साइप्रस से उड़ान भरी और यमन में हूती के ठिकानों पर हमले बोल दिये ब्रिटेन ने अपनी सब्मरीन से भी मिसाइले दागी जिसने यमन के दो शेरों में हूती ठिकानों को तबहा कर दिया हमलों को अंजाम देने के लिए खासतोर पर टॉम हॉक मिसाइल का इस्तमाल किया जा रहा है तो हूती पर किसे हमला किया गए यह आपको बता रहे है जो महॉक मिसाइल का इस्तमाल किया गया है साथी तमाम जो सेना के लोग है वो फिलाल वाग ग्राउंड पर मौज़ोद है यह तस्वीरे भी हम आपको देखा रहे हैं कि अमेरिका और बिटेन के तरफ से यह साजा ओपरेशन किया जा रहा है इन सब के बीच में आपे समझ हुए कि आकिर यमन के स्तिती जो है क्या होगी हालागि यमन के तरफ से साफतार पर कहा जा रहा है कि हम अमेरिका हुए या बिटेन किसे ना खाक में मिला देंगे तो यमन पर हमला करने के लिए बृटेन और अमारिका ने रखी जॉइंट यहाँ पर उपरेशन चलाया है box लडाको विमान जंगलिझ जहाजों की हम बात करें yılहां पर यमन पर हमला करें लेकिन यमन ने भी पलटवार किया है और कहा है चाहे ब्रिटेन हो अमेरिका हो कितनी ही सूपर शक्तियां क्यों ना हो वो खाक में मिला देंगे लेकिन अभी ये जंग का खाड़ा बन चुका है और लोग यहाँ पर डरे होई है तरीके से पूरी तरह से समाप्त कर दें 10 मुलकों ने किस तरीके से हूती का दम निकाला है हम आपको वो दस शक्सियत भी दिखा रहें वो दस बड़े देश भी दिखा रहें जिसमें दक्षन कोरिया जर्मपनी कानेडा ब्रिटियन अमारिका ऑस्ट्रेलिया बैरीन साथी दा पनीदलेंस और न्यूजिलेंड शामिल है ये वो दस जो है बड़े देश है जिन्होंने हूती विद्रोहियों के उपर किस तरीके से आकरमण किया था तो ये तस्वीरे आप देख लीजे इस वक्त जंग का खाड़ा बंगया है दस मुलकों ने हूती विद्रोहियों क्योंकि हूती विद्रोही जिस तरीके से लकतार आतंक मचा रहे थे अब चुन चुन करके हूती विद्रोहियों के ठिकालों पर अमारिका और ब्रिटिन की सेना मुख्य तोर पर हमला कर रही है